सबढ़तो बसी खासा ना कि सबीखा सार्ष इतना शावेश हैं बाबा दे तुन शावरेश हैं शित नी मन बेरा मलबेरा लाखों मेरी उत्मेशित अली कि पर बाबा बेरे मंदिल हमें तुमें परती बल्बाबा देखे कि मंदिल हमें यह तो यह यहां बन जाए यहां तुम यहां नहीं भी जाएगा इसे जाए जाए तो फिर यही तरहां लो जाना है कि थ्याइब भाल आपको क्षश एक जाइब एक आपको का जाओएब गिलिए उम्हान किपने देखा हुआ कर दो भाल दो वाईप लिद भागों ठेल्ड इस था रहें प्रोजेक्टर को ने वहां प्रोजेक्टर वाले यह दुद्ध लगा नगा नगा नगान मुद्ध ववाचालू तो अ बंकर दिए गाध अडाश्वा अजयो अगरों वाज को बड़ा है था सार हूँ मधने और दृप पर दो पाई किया हो के मालोगां 2020 नदाय दो मिलें और ते डीक अबाह और मास अब के इंगा है उड़ा मेरे वहां खाले ही है इस फूर ना तेप ने वह दरवाज़क पूछे रखा हुए हमारे बच्चे दो तीन और देखते हैं बच्च थारी थी और आज़े शुटेश टेप पिर में बोली कि इंता प्रोग्राम के शुटेश भी मिलेगा देखन का चाता? अार अकलानी रहा है? आर कष़च ख़बमी लें करने लेयह लुटेश donne अभी तो खरण बंडी होगे लिख अथया वह दुआ हएएफ बेहने कि गररना मिलेक बा mãe जो भी थारव ऐत की लिए अजय जय, जय, मादरौ, मादरौ, मादरौ अभी में ये तोई बाप में जाओं जाओं मीडिया ने मात्यां सी यूग प्रसिक्शन प्राथ कर चुके हैं हमारे सम्वानी सब्सक्राइब के सम्वानी नातिकों प्योड से हम उत्रा है जाओं सी चागत और अभिननन करते हैं स्री राजी दीच्शेची का इत्यासिक उद्वोनन कुछ इच्छाओं में जी प्रच्श्वरान के लिए हमारा अनौत स्री बजरंग केडिया जी स्री पवन गौतम जी श्री राक्ष्मार अग्वाल जी श्री ज्यवदर सर्मा जी स्री सुरेश Sinh जी श्री जोतियत गोय जी श्री रामिस्नी शर्मा जी स्री सन्याए खुआल जी श्री दया सागा जी स्री जया महीं जी दी रावीक सांडिका जी सेवी अलगब इन अजैली, इन अजैली इन अजैली कर दोत्याओ कर दे दो Schmidt कैज सिरोना के अरे यह की आपाय। कर दोत्साइ़ झाल झाल जेले की महला प्रवाली मंडल के बारी स्री स्रादर की स्री राजी जीक्षित जी के बोदा विड़ा वह यहां पहुत पुटल है और जियाता सीग्ड मैं आपके पास में मैं पर आपसे भाज करेंगे स्वामी जी का एक भाज राश्क धर्म से बड़ा कोई धर नहीं राश्क हित से राश्क देव से बड़ा कोई देव नहीं राश्क हित स्वर्वुपली है हर समय हर सास में हर सूच में राश्क चिंटल और यही उनकी जेंटा से अपिक्ष्या है कि वह हर समय राश्क की विसाय में सूचे राष्ट के विशाय में हम क्याम कहें, टिंटी प्रवाजी इसरी संजय अग्रवाज जी से हमारा अन्रोथ, इवाय दीक से लिख से जी को मैंट कर. बारत माका की बारत माका की वन दे वन दे बारत बिलास्पुर के विलास्थ के इस पावं धर्ति पर परंसते राजुबाई जो पुरदेश में भारत क्या था और आज भारत क्या हो गया है और यदि हम इसी प्रणार से सोते रहे जाएकर भी हांक बन दिया रहे तो भारत की दुदसा और किती भीड़ा सकती है इन सबकी जिवावणी आपको देखर के आपके अंदर के स्वहिवान को जगा करके और एक नय भारत की दुदसा अब कर दिया है जिनकी नियती में ऐसे हमारे प्रम और जश्वी व्यक्ता आधने राजी भाई जी यहां पर उपस्तित हो चुके हैं और यह संक्या अमुरन बाहर में बैट करके राजी भाई को सुनना चाहे रही है तो मैं आपके बीच में और राजी भाई के बीच में कोई ब्योधान ना बनता होगा बड़े ही सादर और सम्मान के साथ में आमन्दित करता हूँ परमसते राजी भाई जी को हो आज की सभा में उपस्तित बिलास्पुर्ण नगर के सभी सम्माने में नागरिक पंदो मंच परासी नाच की सभा में सभी जाओ देना मैं आप सब का बहुत आभान व्यक्त करता हूँ कि आप यहाँ उपस्तित हैं और मुझे आपसे सब्वाद करने का समय निल गहा है सबसे पहले भारत श्वाभिमान और पतिंजनी योग सभी की के सभी पदाविकारियों का अधारी हैं जिन्हों ने आजिए व्यवस्था की और मुझे आपके सामने बात करने का मुझा मिला मैं आपसे मेरी बिलंदर काथना है कि दिन के पास भी मोबाइल फोल है वो उसको या तो साइलेंट मोड में रखें या बंद करें अब दिने दिने या आंदोलन भारत के 600 जिनों में पहुँच गया इस आंदोलन में लगब दो लाख पचास हजार योग सिक्षक अपनी सेवाएं दे रहे संपूर समर्पन भाव से और निस्वार्थ भाव से इस आंदोलन को आदे बढ़ा रहे अब ये दो वर्षों में करीब 11 लाख योग सिक्षक और इसमें आने वाले और दो वर्षों के बढ़ा पचास हजार योग सिक्षक हमारे पास पूँगे तब हम भारत के गाओं गाओं तक इस आंदोलन को पहुँचाएंगे आपके मन में प्रशना आएगा कि इस आंदोलन का उदेश्य क्या है इस भारत स्वाविमान के आंदोलन के दो प्रमोख उदेश्य है पहला उदेश्य है भारत के हमारे भारत में हरेट नागरिक को निरोगी और स्वस्त बनाने के लिए हमारा जो अभियान है योग, काणायाम और आयुरुवेट की मदद से उस अभियान के तहट हर दिन हम एक लाख योग कक्षाएं लगाते हैं और एक लाख योग कक्षाओं के माध्यम से हर दिन लाखों भारत वासियों को हम प्राणायाम सिखाते हैं परमपूजिनिये स्वामी रामदेश्य जी आस्था चैनल के माध्यम से हर दिन सुबह 5 से 7 साथ बजे तक और कवरों भारत वासियों को प्रायाम सिखाते हैं आस्खा चैनल भारत में तो आता ही है दुनिया के करीब 100 जाम सिखाते हैं योग सिखाते हैं आयुर्वेट के बारे में बताते हैं और यह कारी हमने इसलिए शुरू किया है कि इस कारी की भारत को बहुत जरूरत है हमारे देश को इस समय बहुत अधिक जरूरत है योग प्रायाम और आयुबेट की बहुत अधिक लोग बीमार हैं सारे भारत देश में बीमार लोगों की संख्या कितनी है ये भारत सरकार के आख़़ों से आप समझ सकेंगे अपने भारत में करीब 120 इसका मतलब ये हुआ कि असी प्रतिशत भारत भीमार इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक परिवार में 5 यहती माने जाने तो हर एक परिवार में वह सतन 4 लोग भीमार हमारे देश में लगवग 24 करों परिवार है, हर परिवार में और सब्सक्राइब चारों परिवार है सबसे बड़ी जो परिवारी है हमारे देश में कूल की परिवार हमारे भारे देश में सबसे बड़ी परिवारी है एनीमिया लगवग हमारे देश की 40 करोव मातारी बहन है किस अनीमिया बीमारी की शिकार है और 30 करोव भाई हमारे देश में पुरुष किस बीमारी के शिकार है 70 करोव लोग तो अनीमिया नाम की बीमारी से ही तूड़े की यह सबसे बड़ी बीमारी है संध्या के लिए साथ से कि पांच करोर सक्तर लाख लोगों को भारत में डाइडिकीज है और ये इतनी खतरनाफ प्रीजी से फैल रही है डाइडिकीज कि हर दो मिनट में एक व्यक्ति की मौत हो रही है इस्टेशनी डाइडिकीज से हर दो मिनट में एक व्यक्ति मर जाता है डाइडिकीज के कारण औ कोई नगोई ऐसे कॉम्पीकेशन सोजाते है डाइडीपीस के, कि व्यक्ति का जीवन हमेशा के लिए सराव होता है, या तो पिद्नी फेन हो सकती है, या तो लीबर में कुन बड़ी, तो को आँखों के रोग है, और सारे भारतवासी हैं जिनको आँखों में मुद्लू कोमा ह है, मायोपिया है, कलर ब्लाइन ऐसे, डे ब्लाइन ऐसे, नाइफ ब्लाइन ऐसे, और करोर भारतवासी हैं जिनको भुट्नों में डर्द है, कमर में डर्द है, हम जिसको अर्थराइटिस कह सकते हैं, गटिया, संधिवा, ये सत्रे करोर भारतवासी ऐसे हैं, जिनको या तो हाइपरटेंशन है, या हाइपरटेंशन है, या तो उनका ब्लड प्रशर बढ़ गया, या तो बहुत कम रहा है, और 27 करोर भारतवासी हों के बारे में सज़े हैं, जिनको हर समय कुछ ना पुद बीमारी है, या तो उनको ये सब सूशन fish, तकंत्यों की कमी के चलते, बच्चे या तो शारिरी क्विकलांग है, या मानसिक्विकलांग हैं हमारे भारत में लाफो बच्चे हैं, जिनको प्रोटीन बहुत कम हैं, जिनको कार्बो हैड्रेंट्स पूरें नहीं मिल पाते हैं, जिनको शर काम में कुम की कमी होने का अपने भारत में बड़ी दुर्भादी की स्थिती है कि एक साल में दो करोड अड़ीस लाख बच्चों पैजान होता है इस मैंसे चपन लाख बच्चे जन्द लेने के कुछ महीनों में और कुछ एकाज साल में मर जाते हैं असी से नब्य लाख बच्चे मांचे एक तरफ सरकार बहुत साली सुमनाएं बढ़ा रही है चिकित साका तंत्र बहुत बढ़ा हो गया मैं आपको कुछ पुराने आकरन आकरों के हिसाब से करूँ तो आपको अन्दाज़त अगरत लगेगा जैसे हम 1951 में इस देश में दवाएं बहुत कम बनाती थे माई भारत में दवाएं बहुत कम बनती थे दवा बनाने वाली मुश्टि से दस बारेव कमपनियां होती थे आप भारत में दवा बनाने वाली कमपनियों के संसेंटोज है हेक्स है पार्क लेडिस है जर्वन रेमेडीज है, एली लिली है, प्रेंगेक्सी है, कैडिला है, सिकला है, टॉरेंट है, ऐसी 24,000 कमपनिया है, इस ते आप 84,000 दवाएं बन रहे हैं, तो दवाओं की कोई कमी नहीं है इस देश में, फिर बीमार नों भी परशन है, और एक बात कहूं आपसे, जब 1951 मे हमारी जन बनना शुरू होई थी, तब पता चला था, कि भारत में हॉस्पिटल्स बहुत कम थे उस समय, गिने चुने उंगलियों पर 15-20 हॉस्पिटल्स हुआ करते थे पूरे देशन, आज भारत में 36,000 हॉस्पिटल्स, सरकारी सुलाइड है, उस गुर्प की मैकसिमम मेड न्युक्रक को दी जाती है, और जब हमने रिसर्च किया तो पता चला, कि ये लिमूसुदल्स मेडिसिन दुनिया के सौ से ज्यादा देशों में 20 साल पहले बैंन हो चुकी है, अमेरिका में ये मेडिसिन बैंड है, कनाडा में बैंड उर्ट है, जिर्मनी में बैंड है, फ् कि सबसे अमीर जो और विक्सित देश माने जाते हैं, वहां तो सब जगे बंद है ही, और दुनिया में जो कम अमीर और कम विक्सित माने जाते हैं, वहां भी बंद है, कारण बहुत साइड इफैप्स हैं इस दवा के, हजारों बच्चे दुनिया में इस लिमो सुलाइट दव को खाने के बाद अंधेर हो गए तो आपको आंतों में घाव हो जाएगा इंटिस्टाइन में घाव अंसर जिसकों कहते हैं और वो जल्दी आपने घाव नहीं भर पाया तो वो कैंसर में भी बदल सकता है इसलिए दुनिया वर के डॉक्टर सब क्विलो किनॉल का प्रेस्प्रिक्शन बंद कर चुके हैं ऐसे ही दो मेडिसिन हैं मैकसा फॉर्म और एंट्रो बायो फॉर्म कि दुनिया वर में बंद हो चुकी हैं 25-30 साल पहले कई देशों में तो 40 साल पहले बंद है विकिन भारत मे तो धड़ले से भिक रहे हैं और दुरुभादे से ऐसी भारत में 83,650 दवाएं भिक रहे हैं मैंने तो दो तीन के नाम लिए क्योंकि समय की बहुत कमी है ज्यादा देर में इसमें बात दिल कर पाऊगा लेकिन आपको मैं कहना चाहता हूं कि इतना बड़ा भूटाला हमार देश में चिकित्सा की छेत्र में चल रहा है कि जो जहरीली दवाएं हैं बेकार की दवाएं हैं जिनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है वो हमें खिलाए जाए आप बूलेगे इसका कारण क्या है इसका कारण है ब्रष्टा चकर करप्ष्ण ऐसी है जो दूसरे देशों से आपको नाम लेके बताओं एक बहुत बड़ी कंपणी है उसका नाम है प्रॉक्टर इंड गेंबर यह अमेरिका से आई है और यह भारत में एक ऐसी दवा बनाती है जिसको अमेरिका में बोर कभी भी नहीं बना सकते क्योंकि अमेरिका में को ब्रेडिसिंग कई साल पहले ब आपको प्राइम मिनिस्टर आफिस से में जाए जहर बनाने का लाइस मिलता है मैं यह ऐसी हवा में बात नहीं करना हूँ एक अमेरिकल कंपोणी हमाले आई थी यूनियन कारवड इसको एक ऐसा जहर बनाना था जो दुनिया में कहीं नहीं बनता है वो उसको के लिए इस्तेमाल करना उङा कि उसका नाव हुना कि उनके घरों के बिजली के पीष्टर पॉस को लाले कृते हैं को Hem fashion को इतना कि इसका खृण इसका धरू परे इतना एतना डॉफ्र में हिस और प्रसक्रने एष अच्छा जब बड़े डॉक्टर्स कोंग के ते कि आप इतने गिर ने तो कहते हैं हम क्या करें 40,00,00 उपरे खर्च करके हमने अंडी किया 50,00,00 खर्च करके हमने MS किया किसी बैंक से हमने करजा ले रखा है तो ऑब कहा लेकी है अगनों कैसे है हाँ ये डॉक्टर बनते है तो ये तैयारी करना है कैसे नूपनां काहां से लूपनाप और पढ़ायी ने उनको ऐसे जाए लिए कोई जब कोई पढ़ाई करके निगलता उसको कोई गाउं में जाके सेवा देने, कोई तयार नहीं जाने, फिर यह कमाई के टैक्स के पैसे से हमारी, हम उनको पढ़ाई कराते हैं, और लोगों की सेवा देने के लिए गाउं जाने को कोई तयार, 36 गण में देख लो क्या बुरा हा पुड़ाई करा कि कुछ को तयार करो ताकि गाउं ने लोगों की कुसेवा हो क्योंकि ये 5-6 साल वाले तो जाने कोई तयार दे प्यूंकि गाउं में किसको लूटे ले हाँ इसलिए तो नहीं जाते कि लूटे ले किसको भाई कौन मिलेगा महा लूटने को हमारी संख्या-देश में 35 करोड है 35 करोड भारतवासिे को माना जाता है कि वूं ज्काने मुझ्यम्रड वर्ड के हैं और उच्छ्ड के हैं हमारे जो पैसे खर्च करके डॉक्टर को में आते हैं मैं धिससे जाता हूँ तो एक रास्ता तो यह है कि आप सब इस फालतू दवाओं के दुश्चक्र से बचने हैं, अगर बीमारी से बचना है तो आप इस फालतू दवाओं को ना खाएं, कम से कम वो दवाओं बिल्कुल ना खाएं जो दुनिया में कोई नहीं खा रहा है, और कुछ दवाओं के नाम तो याद करने हैं, एस्परिन, डिस्परिन, नोबालजीन, एनलजीन, परसीटामोर, स्टप्टोमाइसिन, टेरामाइसिन, बरालगन, पूटाजो, ऑक्सिफिन, पूटाजो, उलोकिनॉल, टाइपलो, फैने, इन दमाओं को कोई नहीं खा रहा है तो आप मत खाओं, और इ मेरा कहना है, बीमारी से नहीं, बेइमान डॉक्टर्स से बचुट, नुकसान हो रही है, वो दवाएं मत खाओं, एक एक दवा के सौसो साइड इफेक्स हैं, वो कभी भी मत खाओं, और ऐसे बेइमान डॉक्टर्स के पास मत जाओं, जो फाल्कू आपरेशन करते हैं, बड़ा कमिशन को रहे हैं, एक उचन में बता चलता है, जो फीलिदवा क्या है, उचि LISA कहता है, सिध्धान करते हैं ये कहा जाता है, ये के एक बार में एक दवा परियाबत होती है, अगर कोई नक्तर दवार ये निख रहा है तो समझन लो ये कमिशन के चक्र में देता है, और अगर कोई डॉक्टर रिलाज करने से पहले आप से दीमे से पूछ रहा है कि आपका मेडिकल इंशुरेंस है तो समझ रहे ना महालूत हो रहे है तो पूछ इसलिए रहा है कि कितनी जेव काटूनिस की अंदाजा लगा रहा है और ऐसे ऐसे लूट मची है एक दो बात और क श्रावत एक छोटा सा स्थी मच कम और में खाफ ед है और शसरों करते हैं उस्कों चोड़ा करने को यह ने कुछ यह दो लाग रुपई होता है यूक और खुली छूट है onची अगर आप विलासपूर में कखकी कराएं तो हो सकता है साठ स सतर अज़ार लगे वही ऑनजेओ प्laski गायपोर कराएं तो लाग रुपई लगे दिली चले जाएं thanki मुंबई चले गए तो तीन लाख तक लग सकते हैं। ओपरेशन एक ही है। कीमत सब जगे अलागे लगा है। क्योंकि आज तक सरकार ने इस सर्विस को रेगुलेट करने का कोई कानून नहीं बना है। इसलिए ये लूट मचीन है। और ये बात बताओं। ये जो एंगियोप्लास्टी ओपरेशन है ये पूरी तरह सफल नहीं होता है। अब जहां से जहां तक स्प्रिंग है वहां तो ब्लट का फ्लो अच्छा है। येकिन स्प्रिंग के आगे और पीछे फिर ब्लॉकेज हो जाएगा तब क्या करो गया। अगर आपके ब्लॉकेज करने की टेंडेंसी है तो कितने भी एंगियोप्लास्टी करो सब बेकार। तब तक आपका कोई ऑपरेशन काम्याद ने इस ही है मैंने आप से कहा कि ये फाल्तू ऑपरेशन्स मत कराओं फाल्तू दवाएं मत खाओं ये बेईमान जो डॉक्टर से इनके पास मत जाओं यही एक क्या तो आप ट्रणायां करो योग करो आयुरवेक की ऐसी दवाओं का उपयोग करो जो कभी भी शरीर कर अपर ऐसी कृपा की है कि हजारों दवाएं आयुर्वेक में हमको निशुल्क दी हैं कोई पैसा नहीं गटता हूँ दवाओं का अब जैसे मैं आप से कहूँ बेन पत्ते से दवाओं बनती हैं बहुत साही है आयुरवेक में अब बेन पत आप तोड़ के लाओंगे, क्या पैसा कंच होगा, कहीं भी मिलता है, तोड़ लो, आप उससे दवा बना लो, प्योग करें, एक बहुत अच्छी घास होते हैं, उसको पथर चट्टा करते हैं, उससे कई दवा ने बनते हैं, इस टोड़ प्रॉब्लम के, सड़क पे लगी हु तोड़ लो, इस्तेमाल करें, ऐसी हजारों दवाएं हैं, किसी पेड़ का पत्ता दवाएं, किसी पेड़ की जड़ दवाएं, किसी पेड़ का तना दवाएं, किसी पेड़ का फल दवाएं, किसी पेड़ का फूल बहुत अच्छी दवाएं, और हजारों तरे के पेर परकर से प्रयाति को बाइन को परहुंअ के तुरोंगान को संको ultimate क्वा आप गजो हमाहें उत्जागैंस एना रॉठ कौंएक है ऐना और यह कि लादिते से पालने हुआखे में करो करें कि आप गंभेर सी फाइब्सेट के दमीर करते आ छीडा था से विक तो एक प्राणायाम नहीं होता और दूसरा योग प्राणायाम करो इसमें तो कुछ भी खर्चा नहीं है प्राणायाम करने में तो स्वास निकालना और स्वास लेना इसी पूरी प्रक्रिया को सीखना है और पिछले दस वर्षों में परमकुजनी स्वामी राम देव जी ने भारत के और भारत के बाहर के करोणों लोगों को प्रानायाम सिखा सिखा कर हरूँ उस विमारी से ठीक कर दिया जो एलोपैथी में कभी ठीक नहीं होती। आप जानते हैं डाइबिटीस का कोई treatment नहीं है एलोपैथी में लेगिन प्रानायाम से ठीक होती है। और प्रानायाम से ठीक होती है। अर्थराइटिस का कोई treatment नहीं है एलोपैथी में लेगिन प्रानायाम से ठीक होता है। हमारे शरीम में कई धंभीर बीमारियां हैं माताओं को गर्भाश में गांट हो जाएं टूमर हो जाएं। कोई नहीं करेगा ठीक उसको एलोपैथी में प्रानायाम से ठीक होता है। ब्रेन टूमर ठीक होता है। यूट्रस टूमर ठीक होता है। ओवरी का ट्यूमर ठीक हो जाता है, सर्विक्स का कैंसर ठीक होता है, थ्रोट कैंसर ठीक हो रहा है, असी ओफएगस ट्यूप कैंसर ठीक हो रहा है, कैंसर में कांपरानायाम काम कर रहा है, और कैंसर ठीक हो रहा है, और कैंसर इतने अच्छे साथ है, और अब अमेरिकन स्टाने वाई एंगे माहिए में बहुत तड़ा हो रार रिद्वार में इंट्रनाशनल कॉन्फरेंग हो रहा है उसमे आ रहे हैं बहुत सारे भीशेश fino एस सी जानने के गियसे Бभझे थीफोरा राय तरह जो पराम है में से inglés और को रायइड ओर धीज तीम को रही है हाइपोटेंशन ठीक हो रहा है, अर्थराइटिस ठीक हो रहा है, दमास्तमा ठीक हो रहा है, टुबर्टियोसिस ठीक हो रहा है, जो बीमारियां बिलकुल ला इलाज मानी जाती हैं दुनिया में वो ठीक हो रही है, तो हम क्यों ना इसका उप्योग करें फालतू में अलोगती की चक्कर में पैसे बरबाद करें तो मेरी आपको यही एक सला है में विदन है कि आप प्राणायाम करें योगासन करें पर आयर्वेट की कुछ दवाओं का उप्योग कर लें आपकी लगब हर बड़ी बीमारी आप ठीक कर पाएंगे हमने पिछले दस साल में ये करके देखा है कि 90 प्रतिशत से ज़्यादा बीमारीयां तो हम खुदी ही ठीक कर सकते हैं अपनी 90 प्रतिशत से ज़्यादा बारे भारत देश को हमें एक स्वस्थ देश बना सकते हैं सुखी देश बना सकते हैं बिना एक पैसा खर्च के बस हमें थोड़ा प्रयास करना है तो आप से मेरी यही दर्खाई जरूरत पढ़ने पर आयुवेट की दवायों प्योग करें आप यह जरूर पूछ सकते हैं कि हमें पता नहीं है तो मैं आज आपको कुछ जरूर दंभीर भीमारों के बारे में बताना चाहता हूँ आपके पास अगर डाइरी है तो आप प्रणायान की मदद से, योग की मदद से, आयुवेट की दवाओं की मदद से पर आदमी को इसकी गैंक करी की जरूर है मैं शुरू करता हूँ डाइबिटीज से, जो सबसे खराब भीमार है डाइबिटीज भारत में 5.70.000.000 लोगों को है और 3.000.000 को हो जाएगी अगले कुछ सालों में सर्टार ये कह रही है हर 2 मिनट में एक मौत हो रही है डाइबिटीज से और कॉम्प्लिकेशन को बहुत हो रही है किसी की पिपनी खराब हो रही है, किसी बलीवर खराब हो रहा है किसी को ब्रेन हो रहा है, किसी को पैरलेसिस हो रहा है किसी को brain stroke आ रहा है, किसी को cardiac arrest हो रहा है, किसी को heart attack आ रहा है, complications बहुत हैं, खतरनाख है diabetes के, तो ऐसी इस्तिती में हम क्या करें, मेरी तो एक छोटी सी आपको गुजारी शहसला है, कि आप insulin पर ज्यादा निर भर ना करें, क्योंकि ये insulin है ना बसते का परा है, पांच मिनट र पराली पेट, diabetes के heart patient को, पांच मिनट बस रिटा, बस रिटा तो बहुत सरल है, आराम से बैठ जाएं, जैसे मैं बैठा हूँ हो, और आपकी उंगली और अगुटे को इस तरह से सपर्ष करें, ध्यान मुद्रा हो, और लंबी सांस बरें, लंबी सांस छोड़ें, लंबी सा करें, इसके बाद कपाल भाती, कपाल भाती आदा घंटे करें, लगातार करें, कपाल भाती में क्या है, जटके के साथ और ताकत से सांस को बाहर रिकाल दें, और सांस के निकालने पे ध्यान देना है, लेने पे ज़्यादा परिशानी आपको नहीं करें, लेने का काम तो श सांस निकाल नहीं है ताकत से निकालेंगे और जब सांस निकालेंगे तो पेट अंदर जाएगा बस ही किसी बार एक बार मैं आपको दिखाता हूँ आपको तुरन समझ में आ जाएगा बस ये है कपाविवाती प्राणा है आदा गंटे लगातार करें अगर ठक जाएं तो बीच में थोड़ी दिर रोग के फिर दुबारा शुरू करते हैं करना आदा गंटे और तीसरा एक प्राणायाम करना है अनुलोग बिलोग में क्या करना है आपको आपकी दाहिनी नाग को दाहिने अवूटे से बंद करें और बाई नाग से पूरी सांस को निकालता है फिर बाई नाग से सांस को भरे और दाहिनी नाग से निकालता है फिर दाहिनी नाग से सांस बरें, बाहिनाग से निकालें। बस यही है अनलोग परें। इसको आदर बिंटा करें। एक बार दिखा देता हूं आप आप आम से कर पाएं। बस आदाव इंटे ये करने हैं अनलोग मिलो मादाव इंटे का पाल बाती पांच मिनट बसते का ये बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है डाइबिटीज के लिए और इसके साथ आप चाहें तो आयुरवेद की एक दवा जरूर ले रहे हमारी मदें जली जवित्सा के इंदर में तो मधुनाशनी वड़ी एक आयुरूवेदिक दवा है जो डाइबिटीज के लिए है वो मिलती है लेकिन आप चाहें तो अपनी घर में भी बना सकाएं 100 ग्राम मेथी का दाना ले ले और इसको धूप में सुखा कर पत्थर पे पीसके इसका पाउडर बना ले 100 ग्राम तेज पत्ता ले ले इसको 200 ग्राम जामुन की गुठ्वी ले ले जामुन का बीच है इसको धूप में सुखा कर इसको पीसकर इसका पाउडर बना ले और 200 ग्राम बेल पत्र के पत्ते ले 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 इसको धूप में सुखा कर इसको पीसकर इसका भी पाउडर बना ले तो 200 ग्राम बेल पत्र के पत्ते उसको सुखा कर पीसकर पाउडर बनाना 1.500 ग्राम जामुन का बीच या जामुन की कुठ्ली उसको सुखा कर पीस कर पाउडर बनाना 100 ग्राम मेथी पदाना और 100 ग्राम तेज बनाना ये चारों को पीस लिया पाउडर बन बिया अब ये आपस में मिक्स कर लें सब को एक दूसरे में मिला दें बस यही दवा है इसको कैसे खाईगे एक चमच सुबह ले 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 गरम पानी के साथ खाना खाने से घंटे बर पहले बाच और एक चमच शाम को ले ले जब रात का खाना खाते है न उससे घंटे पहले तो सुबह शाम एक एक चमच पाउड है गरम पानी के साथ खाना खाने से घंटे पर पहले लेड़ दो महिने अगर आप में ये दवा ले ले लगाता है और ये प्राणा याम कर लिया तो ये पक्का मान लिजे कि आपकी डायविटीज बुल ठीक हो जाए कोई कारण नहीं है बहुत साथ के लिए हजार और साथ और ये टाइम टेस्टिट मेडिसेंस है टाइम टेस्टिट माने समय पर जिन दवाओं की परिक्षा हो चुकी है और खरी उत्रे है हमारे जो पुराने गहते हैं ना वो सब इस्तेमाल करते रहे को कंट्रोल करने और ठीक करने तो आप ये दवा खाएंगे और प्राणयाम करेंगे पस एक ही बात है जो सावधानी आपको रखने है परहेज डाइबीटीस के सभी बरीजों को थोड़ा परहेज करना है और परहेज ऐसा करना है कि जादा चीजें अीसी खाएं जिनमें FIRE हो High Fiber, Low… Fat Đight घी तेल वाली ताइट का हो और FIRE वाली जादा हो रेशेदार चीजे जादाँ है सबड़ीया सब में रेशे है वो खाएं दाल जो खाएं वो छिल के वाली खाएं क्योंकि उम्हें आफा बहुत होता है चेहिके वाली सब दाल खाएं, मोटा अनाज जादा खाएं, मोटे अनाज में फाइबर बहुत होता है, तो मोटा अनाज खाएं, दाल सभी चेहिके वाली सबजियां बरपूर खाएं, फल आदी जादा ऐसे खाएं जिन में रेशा बहुत है, तो आपको ऐसी गाये केनी है जो पूरी बीमारी को ठीक होने में चीनी सबसे बड़ी रुकावट है। आप जो चीनी खाते हैं ना इसमें तकलीफ ही तकलीफ है। आपको एक दो बात मालूम है चीनी के बारों है कि इसमें कोई ऐसा बात है। और जिसके साथ आप इसे खाओगे उसे भी हजम नहीं होने देगा। जैसे खाने के साथ आपने चीनी खाई तो चीनी तो हजम होगी नहीं, खाने को भी नहीं हजम होने देगे। इसमें है क्या आजो आप खा रहे। मीठापन भी उसका आपके काम बने है। देखो जो मीठापन हमारे बहुत काम आता है उसका नाम है फ्रक्ट्रोज सुक्रोज भी एक मीठापन है फ्रक्ट्रोज भी एक मीठापन है फ्रक्ट्रोज जो है न वो काम आता है अपने शरीप को फ्रक्ट्रोज किसमें होता है चीनी को छोड़कर भगवान की बनाई हर उसमें फ्रक्ट्रोज है, केला है, उसमें फ्रक्ट्रोज है, अंगूर है, नाशपाती है, अम्रूद है, संत्रा है, मुसम्मी है, सीधे शब्दों में कहूं, उसे खाओ, और ये इनसान की बनाई हुई चीनी है, इसे मन खाओ, क्योंकि इनसान जो है ना वो शैतान हो सकता है बगवान कभी शैतान के बगवान की बनाता है आदमी और फल बनाए है सब बगवान के बनाएगी मीची चीजें भरपूर खाओ उसमें कोई तकलीफ जादा नहीं आएगी आपको चीनी हटा दो अपने ब्रह से जो डाइबिटिक पेशेंट है वो तो हटा दी हटा ही दें जो लॉन डाइबिटिक हैं उनसे भी मेरी अपील है कि आप लटा तो आप बोलोगे फिर हम क्या खाएंगे मीठा गुड़ खाओ ना गुड़ बहुत अच्छा है आपको चीनी से हजार गुना अच्छा है गुड़ मैं गुड़ और चीनी की जड़ा तुलना समझा दो आपको गुड़ मैं कैलशियम भरववर है गुड़ मैं फॉसपोरस भरवव है गुड़ मैं कौटेशियम भरवव है फ्री मैं अब भारत वासी तो ऐसे हैं कि फ्री में जहर भी मिले तो लेनी को तरिया है आप जाने काना कोई भी आदमी जब भार गोठका खाता है तो फरी में ही खाता पहली बार कमबा कुछ खाएगा फ्री में खाएगा पहली बार सिगरेट पिएगा फ्री में पिएगा पहली बार दारू पिएगा फ्री में पिएगा फिर बात में पैसे लगाएगा उसमें अंग्रे जोंको हमारी ये कमजोरी का पता चाल गया कि भारत में अगर कोई चीज फैला नहीं है तो फ्री में मांटो गए फिर यही भारत वासी खरी देंगे हैं चाय बेची उन्होंने तो ऐसी फ्री में भी लाइए चीनी भी ऐसी लाइए तो हम चक्कर में फस गए पहले फ्री में लेते रहे फिर आज़त पढ़ देए फिर खरीद के और आज ऐसा बुरा हाल है पूरे देश का कि सारा देश डूप गया इस चीनी चाय में चीनी, दूप में चीनी, दही में चीनी, लसी में चीनी, मिठाईयों में चीनी कई अद्बुत लोग तो ऐसे हैं जो दाल में भी चीनी डाल के खाते हैं हाँ, बिना चीनी की दाल भी नहीं खाते हैं सब चीनी में चीनी डाल लें बदा करें भगवान इन सब का, जल्दी इनको गुद्धी आये, ये चीनी से मुप्त हो जाए और मैं आपको एक गहरी बात कह रहा हूँ, कि अंगरे तो ने यहां तो चीनी में डबो दिया, फसा दिया हमको और उनकी अपने देश में वो सब चीजे शुगर फ्री बना रहे हैं आज जाए आप इंग्लेंड में जाओ, लंदन में, बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर्स में हर मिठाई शुगर फ्री मिल जाए दिया, शुगर फ्री केक बन रहे हैं, शुगर फ्री चॉकलेट्स बन रहे हैं, शुगर फ्री पेस्ट्री बन रहे हैं, जो उनकी मिठाईया हैं वो य कुछ परिणाम चीनी का है और चीनी से भी जादा खतरना जेट चीज इन्होंने बनाई थी सैक्री पहले जागरती इतनी जादा आ गई है डॉक्टर्स लगे हैं बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स इसमें लगे हैं इसकूल में जा जाके बच्चों को पहरे शुकर फ्री तो वहां जादू ता गए और वो समझ गए और उन्होंने देखा कि उनके मुटापे का कारण चीनी है उनके हाईब्रड प्रशर का कारण चीनी है उनके देश में डाइबिटीज का कारण चीनी है ब्रिन स्टोक का कारण चीनी है अब तक जो रिसर्चेज होई हैं वो बता और अच्छे से उनके हां ये बात चले पड़ी है। और चीनी सबसे महगी बिकती है इस देश में ये क्या चक्कर भए लूट रहें ये सारे देशों। और गलत कानुनों को ठोकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि ये देश करप्शन फ्री हो और इस देश के भ्रष्ट नेताओं को हम किनारे करने में खाना खाएंगे। उसको हजम होने में, डाइजेस्ट होने में सामन रूप से 6 गंटे लगते हैं। लेकिन अगर आपने गुड़ खा लिया तो चार गंटे में ही वो खाना आपका पचेगा। यह गुड़ पर हमारे आयुर्वेद की सबसे बड़ी रिसर्च। तो आप खाने के बाद गुड़ जरूर खाएं। खाना जल्वी पचेगा। और इसका उल्टा है। अगर आपने खाने के बाद थोड़ी चीनी खाई। तो यह खाना तो पचेगा नहीं। कम से कम 8 गंटे तक। और वो चीनी को पचाने में पूरा खाना बरबाद हो जाएगा। लेकिन चीनी पचेगे। चीनी में एक क्यमिकल जो हमेशा याद रखी खा रहे हैं। तो वो आपके शरीम में जा रहे है। और यह जो गंदक है सल्फर्थ। यह चली तो जाती है शरीम में चीनी के साथ। लेकिन विकंती नहीं बहार है। हमारे शरीम की ऐसी व्यवस्था है जिसमें कोई गंदगी, कोई कच्रा गया तो या तो यूरीन के साथ निकल जाएगा। तेशाप के साथ। नहीं तो इस्टूर के साथ, मई के साथ। नहीं तो पसीने के साथ निकल जाएगा। कभी जरूरत हुई तो बईगं के साथ नि यह लिए करता हूं, यह जमा होता है, रट्व में जमा होता है, खूम में जमा होता है, और एक लिमिट जब यह उनके साथ हम भीज देते, सारी चीनी बिलें उठाके पूर ले जाते हैं यहां से, क्योंकि इसमें कबार और कच्रा हैं और कुछ है नि, तो देश का भला हो जात वापस हम फिर गुड़ खाने लगते, गुड़ बनाने लगते, यकिन वो नहीं हुआ, अग्रेजों को भगा दिया, चीनी को रख लिए, और आप स्वस्त बनेंगे, निरोग बनेंगे, यह मैं आपको गारंडी दे रहा हूं, आप चीनी छोड़के आज से शुरू करके द सब बजन कम हो जाएं, तोल बाहर मिकली है, पेट बाहर मिकला, चीनी छोड़के देखिए, पेट अंदर चलाएं, गुटने का दर्द है, कमल का दर्द है, कंदे का दर्द है, सब में आराम हो जाएं, नीद अचीनी छोड़के देखिए, कम हो जाएं, माइगरेन आपका ज चरीर हल्का लगेगा हर तरह से, छोड़ दें, हमने हजारों की छोड़वाई और सब एक ही बात करते हैं, वजन कम हो गया, पहले से अच्छी मीद आ रही है, गुद्गे का दल्द कम हो गया, कमर का दल्द कम हो गया, कई तरह की सर्वी चुकाम, तरह तरह की स्टोफीलिया, स दूसरों को भी बताईए, और आप इस काम को थोड़ा गंबीरता से कर पाए, तो आप स्वस्त होने के रास्ते पर आगे बढ़ जाएंगे, नीमानियां बहुत कम हो जाएंगी, तो डाइबिटीज के बहाले मैंने आप से ये बात कही, थोड़ा जल्दी जल्दी दो तीन हाई ब्लड प्रशर आपको है, तो आप तीनों प्राणयां करिए, बस्तरिका पांच मिनट कपाल बादी आदर गिंटा, अंग्लों गिलों मादर गिंटा, और हर दिल, थोड़ी कुछ आयों में दिल्दी दभाएं ले ले लीजे, जो घर में ही है, जैसे बहुत अच्छी जैल प्रशल आपके घर में है दालिचिनी, जैल शे नहीं मसाले के रूप में आप भी उसकरते है, वो आप खाई आदा चमश द गर्म पानी के साथ, बहुत अच्छी जवा है यह नों में से कोई है, या तो फो या तो फो है दूसरी चमश लीजे, एक गिलास गर्म पानी म पी लीजे और बैती दानी को चबा के खाले जाए ये बहुत जल्दी आपका हाई बीपी ठीक करें बेड़ से दो महिने में बिल्कुल नॉर्मल कर देगा है और एक तीसरी दवा है हाई बीपी के लिए अरजुन की च्छाल अरजुन एक वरक्ष होता है कहीं भी मिलता है 36 जाल को धूप में सुखांगे पत्थर में टीस के बना लिजे इसका पाउडर आधा चमबच पाउडर आधा गिलास गरंपानी जिविल आके लेए बहुत अच्छा होगा कि आधा चमबच अर्जुन-चाल पाउडर को आधा गिलास गरम पानी में जून की चाल और एक अच चार काली बिर्च पीस के ये सब डाही के पीना बहुत अच्छे इसे आपका विपी ठीक करे रहे हैं और ये हिर्दय को भी बहुत व्यवस्तित कर देता है परपुजनी स्वामी रामदेव जी ने पिछले दस वर्शों में करोनों भारतवासियों को लौकी का रस पिलाए और गंबी रोग ठीक हुए उनके डायविटीज ठीक हुई हरीविटीज ठीक हुआ आज इस्तती ये है कि जो लौकी कभी दो रुपए किलो विका करती थी अब वो बीस रुपए किलो क्योंकि डिमांड पढ़ी ना तो कीमत बढ़ ले हमें इसका कोई अफसोस नहीं अगर थो आप चाहें तो लौकी को अपने घर में भी लगा सकते हैं थोड़ी भी कच्ची जमीन है लौकी आराम से होती है और लौकी के बारे में कहा जाता है कि खराब से खराब जमीन पर लौकी की बेल फैला दीजे तो नीचे का तापमन कम हो जाएगा अंदर का लौकी तो मिलेग से के भी पांस है दस फिट लंबी दस फिट चौड़ी तो इसमें कम से कम कम से कम सोबर्ग फिट की छत में पाच हजार रोपए की लौकी पैदा कर सकते हैं कम से खुद खा सकते हैं पढूसियों कर चला सकते हैं क्योंकि यह बहुत भरपूर फल देने वाली है बेल क्रीपर है सुरिके प्रकाश को जादा उशूर्शित करके काम करने वाला यह पहुत है तो आप लोकी का रस्पी हैं बहुत अच्छा है रही बेलबत्र के पत्ते यह हाईगल्ट प्रसर में बहुत कामाद है आप इसको उप्योग करिए पाच पत्थे ले लिए बेलबत्र के पत्थर में पीस के बनाई है उसकी चट्नी और जो चट्नी बन गई बेलबत्र के पत्थे के उसको एक गिलास पानी में डालके खूब गरम कर देजिए इतना यह सबसे जल्दी हाइब्रड को ठीक करता है और यह बेलबत्र आपके शुगर को भी नौर्वल कर देगा जिनको हाई ब्लेट प्रशर और डाइबिटीज दोनों है उनके लिए यह सबसे अच्छी दवार बेलबत्र शुगर भी ब्लेट पत्र वही है जो हम शंकर भगवान को अर्पित करते हैं मेरा एक सब्सक्राइब करते हैं मेरे इसका हिसाब निकाला था कि जितने शंकर जी के मंदिर भारत में है सावन के महीने में सावन का महीना सबसे जादा आधार पर रोज सुमेर खालिये पेट हमारी भारत की जो गाये हैं जिसको हम देशी गाये करते हैं स्वदेशी गाये करते हैं इसका आधा कप मुत्र रोज सुबह खाली पेट कोई भी पी है हाई ब्लड प्रशर बहुत जल्दी ठीप होता है और यह गोव मुत्र बहुत अजबुत है यह हाई ब्लड प्रशर को नहीं और यह डो भीपी को भी ठीक कर लेटा अगर आप खाली तो आपकी शुगर भी ठीक होगा बीडी भी ठीक होगा दुबमोत्र है अगर पी रहे तो दमा भी ठीक होता है ट्यूबर्कुलोसिस ठीक हो जाता है, वो पूते से, हमने परिक्षार करके देखा है, कि अगर किसी व्यक्षी को, आप एलोपैथिक मेडिसिंग दें, इनकी ट्यूबर्कुलोसिस एक बार ठीक होती है, दुबारा नहीं आती है, इतना प्रभादी है, तिकि एलोपैथी में में तो कोई दवा नहीं दो को आप, आयो रेज में बहुत दवाएं हैं, भरतूर दवाएं हैं लोगे, सबसे अच्छी दवा है गुड़, ये जो गुड़ है ना, ये पानी में घोई के नमक मिलाके नीबू का रस डाली के पिए, एक दिलास पानी, 15-20 ग्राम या 25 ग्राम तक गुड़ मिलाओ, और उसमें डालो नमक, और डालो निबू का रस और पिलाएं, दिल में दो-तीन बार पिलाओ, लोगे भी भी सबसे जल्दी ठीक हो गारस, और ये अच्छी दवा है लोगे भी भी की बहुत बढ़िया दवा, अगर आपकी पास थोड़े से पैसे रहे तो रोज अनार का रस्पी हो, नमक डाले का, बहुत जल्दी लोगी भी पी ठीक हो, अनल्यास का रस्पी हो नमक डाले के, ये भी लोगी भी ठीक कर थोड़े अच्छी जिए दवा बताताओं लूबिपी की श्री और मखन मिलाके खाओ ये लूबिपी की सबसे अच्छी दवाद मक्खन वो जो घर में आपने कामते हैं बजार वाला नहीं दही बनाके उस में से मखन जो निकलता है वो मखन ताजा और विश्री मिलाके खाओ श्रीकृष्ण बगवान की डाइट है, मक्षन नशे, रोच खाले, और इसी की ताखत से कंस को मार, जरासन को मार, इसी की ताखत से, मतलब मैं आपको बड़ी गहरी बात करता है, डाक्टरी की जो पढ़ाई है, इसका सिलेबस को आप जानते ही, यूरूपियन अमेरिकन है, वो खड़ना, वो जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता, वो परस्टार बहुता, लेकिन हम जो दही में, वो चलाते में क्या रहते उसको मथानी गई, दही में मथानी चलाते लिए मक्षन निकलता, ये सबसे जल्दी डाइजेस्ट होने वाला फैट है, इससे जल्दी कोई ची और मक्कर के साथ अगर मिश्री मिक्स हो रही तो ये एक दूसरे के ऐसे जबलकस के दोस्त हैं कि इनका कहना तो आप सभी को देने दने हैं कि आपके घर्टे फोटे लो बीपी में इतने अच्छी लाके पी एक गिलास दूद एक चमच घी और घी ये गाय वाला ना मिले तो महस वाला भी चले लेकिन अच्छा गाय वाल और गाय वही जो देशी इन चमच घी एक गिलास दूद रूच रात को पी के सोजाओ इसी है नमक का पानी प्यों पानी में नमक डाले के पीते हो जो सबसे गरीब रोग हैं जो ना मक्कन खा सकते हैं ना विश्री खर करें तो इनको कि पानी और नमक एतना तो पेए सकते हैं और गारब पानी के साथ में यह जोड़ी कुछ बात करने हमारे हैं जोएं लें कच्छी अजवाइन सबके घर में हैं, आदा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच गुड़, दोनों मिलाएं, और चवा के खाएं, पीचे से गरम पानी पी लें, और ये रात में ही खाएं सोते समय, जिनको कॉंस्टिपेशन बहुत रहता है, पेट साफ नहीं होता, वो रात को सोते समय, यह एक चम्मच घड़, आधा चम्मच अजवाइन, मिलाके चवा के खाएं, यह बोरो मोतिया के साथ है, अच्छी और दवा है, गले का इंफ्टेंशन है, हल्दी इस्ते बाल के शुरू होता है, उसकी सारी कॉंफिकेशन चूने से ठीक होता है, कि अक्सर हमारी माताओं को बढ़ती हुई उप्र में ऑस्टियो पूर। किसी बीमारी के लिए जाना ही नहीं पड़ेगा किसी डॉक्टर के पर से और दमाएं वही जो अपने आसपास हैं रसोई में जो दमाएं हैं रसोई के नजदीक में जो हमारा केचिन गार्डन नहीं कर बड़ी की गरीबी और पड़ें और अहरान करने वाली बात यह है कि भारत की सरकारों में बारे पंच वार्शिक योजनाएं इस देश में लगाएं गरीबी हटाने के लिए वासियों को जोड़ लेना है और तब बही मानों से लड़ाई शोब करें कि भारत माता की जए बारत माता की बनादे आत्रम वंदे आत्रम अप सब्सक्राइब आप सबी अपस्तित मां भाव प्रमादरनी सब्रिवाद आज इसकाल करन को जो आईजित के हमारे परंचते संजैर लॉलाज जी जो हमारे संगर्षट है आदर्डी द्याशुंकर जी जो पतासमाली अत्यच है आदर्डी रवीर सुनकार जी जो हमारे गेंदरी प्रवारी है जया बेहरा